स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत अपनी YouTube channel commerce with Sanjeev sir में। और आज corporate accounting को हम स्टार्ट कर रहे हैं। पहला चैप्टर लेकर के आए। अगर पहला चैप्टर समझ में आया तो समझ लो पूरी corporate accounting समझ में आएगी। अगर पहला चैप्टर समझ में नहीं आया तो आगे का क्या समझ में आएगा। तो ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होगी आपके लिए। और देखो कि असलियत में पढ़ने का तरीका क्या होता है। ओके, और अगर ये वीडियो समझ में आए जरूर लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और पूरी corporate accounting ही नहीं, दुनिया का कोई भी सब्जेक्ट अगर commerce में है हमारे चैनल पर बहुत अच्छे से पढ़ाया जाता है। ये सिर्फ commerce का चैनल है, इस पे commerce के अलावा एक भी शब्द इधर उधर का नहीं मिलेगा, क्योंकि एक टीचर एक ही चीज का एक्सपर्ट हो सकता है और एक्सपर्ट हैं हम लोग commerce के, और आपको भी एक्सपर्ट बना देंगे। तो आइए शुरू करते हैं भाई। पहला चैप्टर हमने लिया है अंशों का निर्गमन, हरण एवं पुनर्निर्गमन। भाई चैप्टर का नाम ये जरूर है, लेकिन अंशों की अगर हम बात करेंगे तो ये होते क्या हैं, उससे पहले इस चैप्टर में एक लॉन्ग क्वेश्चन जरूर आता है, और वो लॉन्ग क्वेश्चन कहां से आ सकता है, तो बिल्कुल एक सिस्टम से हम पढ़ाएंगे। स्टार्टिंग होती है इस चैप्टर की कंपनी से। ओके, यानी कंपनी का अर्थ क्या होती है कंपनी, पहले यह समझना होगा। ठीक है, देखो मैं समझाता हूं। कंपनी का अर्थ समझने के लिए हमारे चैनल पे आप सर्च कर लीजिए कि meaning of company with Sanjeev sir या कंपनी का अर्थ Sanjeev sir, मिल जाएगा, बहुत अच्छे से मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पर ये वीडियो बहुत लंबी ना हो जाए, एक ही चैप्टर मैं पूरे एक वीडियो में समझाऊंगा, तो थोड़ा जल्दी जल्दी समझेंगे। तो कंपनी एक, देखिए क्या होता है कि जब किसी व्यक्ति के दिमाग में ये बात आती कि मैं कंपनी व्यापार करूंगा, तो वो क्या है कि तमाम लोगों से मिलता है, तमाम लोगों से बातें करता है, जो कंपनी चला रहे होते हैं उनसे जानकारी लेता है, ए, कंपनी की सर्च करता है, व्यापार की खोज करता है। फिर वो क्या करता है कि तमाम लोगों से मिलने के बाद में वो कानूनी प्रक्रियाओं को जानता है, और कानूनी प्रक्रियाओं को जानने के बाद कई लोग मिलकर के और अपने व्यापार का रजिस्ट्रेशन यानी पंजीकरण करा लेते हैं, वो एक बहुत बड़ा व्यापार चलाते हैं। और वो भी किसके नाम से? किसी विशेष नाम से, अपने नाम से नहीं, किसी विशेष नाम से। ऐसे समूह के द्वारा किया जाने वाला व्यापार जिसका पंजीकरण भी हो, दूसरे नाम से व्यापार चल रहा हो, और कानून के अनुसार जिस व्यापारिक संस्था का निर्माण हो उसे हम कंपनी कहते हैं। जी हाँ, ऐसे ही लिखना है। पीडीएफ नोट्स मिलेंगे, उसमें तो बहुत ही अच्छे से डिफाइन किया हुआ होगा। लेकिन यहां पर कंपनी का मतलब आप समझ गए होंगे कि कंपनी एक कानून द्वारा बनाई गई कृत्रिम व्यक्ति है जिसका निर्माण भी कानून द्वारा होता है और समापन भी कानून के द्वारा होता है। कंपनी अपने समस्त कार्य संचालकों के द्वारा कराती है और पूरे अपने जो लेन देन है उनका विधिवत लेखांकन करती है। ऐसी संस्था को हम कंपनी कहते हैं। उम्मीद है कंपनी समझ गए होंगे कि बहुत बड़ा कारोबार जिसका पंजीकरण हो, किसी और नाम से चल रहा हो, संचालक लोग चला रहे हो, ठीक, ऐसी संस्था को हम क्या कहते हैं, कंपनी कहते हैं। अब बात होती है कि दूसरे नंबर पे कंपनी की विशेषताएं बहुत इंपॉर्टेंट, मैं छोड़ता नहीं कुछ भी। कंपनी की विशेषताएं। देखो इसके लिए भी वीडियोस बना हुआ है कंपनी लॉ में, कंपनी की विशेषताएं कौन-कौन सी होती हैं, ठीक है, मैं यहाँ पर शॉर्टकट में समझा देता हूँ, एक मिनट में समझ जाओगे। कंपनी की विशेषताओं का अगर हम बात करेंगे तो सारी अच्छी अच्छी बातें, ये कंपनी की, अ, जानकारी जो, अ, बातें दें उन्हीं को हम कंपनी की क्या कहते हैं, विशेषताएं कहते हैं। तो कंपनी की विशेषताओं में हम आपके लिए बताएं, इसका कानून द्वारा निर्माण होता है, अधिक पूंजी लगी हुई होती है, इसका एक प्रवर्तक होता है, प्रवर्तक कहते हैं जन्म देने वाले के लिए, अनेक लोगों की इसमें पूंजी लगी हुई होती है और कंपनी अपने समस्त जो पूंजी है उसको छोटे-छोटे टुकड़ों में बांट देती है, जिससे कोई भी व्यक्ति कंपनी में अपना पैसा लगा सकता है, ठीक है। लेकिन प्राइवेट कंपनी और निजी कंपनी, ये दो कंपनियों का अस्तित्व इंडिया में सबसे ज़्यादा देखने के लिए मिलता है। कंपनी दूसरे लोगों को रोजगार देती है। कंपनी का अंकेक्षण, अंकेक्षण का मतलब होता है जांच पड़ताल, वर्ष के अंत में जरूर करती है। कंपनी समय-समय पर सभाएं बुलाती है। कंपनी जनता की सेवा करती है। कंपनी रोजगार प्रदान करती है। कंपनी के सहारे से हमें अनेक प्रोडक्ट यूज करने के लिए मिलते हैं। अब ऐसे तो मैं बीसियों बता दूंगा, मैंने पंद्रह बता दिए, ठीक है, लेकिन इसका विधिवत जो होगा वो होगा आपको पीडीएफ नोट्स के थ्रू। जो लोग हमसे जुड़ना चाहते हो nine seven one nine eight triple one zero one हमारे ऑफिस का व्हाट्सअप नंबर है, जहां से अगर आप क्लासेस लेना चाहते हो तो आप ले सकते हो, ठीक है। तो ये विशेषताएं हो गई। तीसरी चीज आती है कंपनियों का वर्गीकरण। कंपनियों का वर्गीकरण या प्रकार, ठीक, बहुत मजा आएगा पढ़ते हुए, पूरा समझ में आएगा। कंपनियों का वर्गीकरण प्रकार का मतलब है कि कंपनियां कितने प्रकार की होती हैं भाई। तो इसके लिए मैं बता दूं, देखो नागरिकता के आधार पर चलोगे, देखो आधार आधार तो मत लिखना, ठीक, आधार लिखोगे उलझ जाओगे। सीधे कंपनियों के प्रकार का नंबर आया तो कम से कम सोलह सत्रह प्रकार होते हैं कंपनियों के। ये सब कुछ हमारे चैनल पे ऑलरेडी अपलोड है। bcom 2nd ईयर में कंपनी लॉ एक है, उसके अंतर्गत भी यही सारी चीजें आप या तो पढ़ चुके होगे या पढ़ोगे या पढ़ रहे होगे। तो कंपनियों के प्रकार की अगर बात करेंगे तो भैया देसी कंपनी, जिसका, जिसका जो, आ, पूरा होल्डिंग सिस्टम अगर देश के अंदर है तो उसे हम कहते हैं देसी कंपनी, और जिसका मेन कार्यालय विदेश में है तो वो विदेशी कंपनी। अरे देसी कंपनी, विदेशी कंपनी है, और निजी कंपनी, निजी कंपनी कहते हैं प्राइवेट के लिए, सार्वजनिक कंपनी कहते हैं सरकारी के लिए, इंटरनेशनल कंपनी कहते हैं जिस कंपनी का व्यापार कारोबार कई देशों में फैला हुआ हो, ठीक है, उसे कहते हैं। पंजीकृत कंपनी वह कंपनी जिसका रजिस्ट्रेशन हो चुका है। गैर पंजीकृत कंपनी जिसका जो कंपनी तो बन गई है लेकिन अभी उसका पंजीकरण नहीं हुआ तो वो कहलाती है गैर पंजीकृत कंपनी। इसके बाद में आता है हमारा कौन, सीमित दायित्व वाली कंपनी, यानी अगर घाटा पड़ गया, कंपनी डूबी, तो जितना लोगों का पैसा लगा हुआ है सिर्फ वही डूबेगा और घर से कुछ नहीं देना पड़ेगा। असीमित दायित्व वाली कंपनी, अगर कंपनी डूबी तो उसमें समझ लो घर से भी देना पड़ेगा। दायित्व का मतलब होता है लायबिलिटीज से, यानी हमको कितना दूसरे को पे करना है, जितना घाटा पड़ सकता है उतना सब बियर करना है या केवल हमने जितना पैसा लगाया उतना ही बियर करना है, ठीक है। इसके बाद में जहाजी कंपनी, बीमा कंपनी, निर्माणी कंपनी, मार्केटिंग कंपनी, ये दुनिया भर की कंपनियां हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा कंपनियों के बारे में पढ़ना है, निजी कंपनी, सार्वजनिक कंपनी, ठीक है। निजी कंपनी को प्राइवेट कंपनी कहते हैं और सार्वजनिक कंपनी को हम पब्लिक कंपनी कहते हैं, ठीक है। इन दो के बारे में बहुत अच्छे से हम लोगों को पढ़ना है। इसके बाद में आता है कंपनी के मूल प्रलेख। ये यहाँ पर बच्चे बहुत ज़्यादा गलती करते हैं। कंपनी के मूल प्रलेख, प्रलेख कहते हैं कागज के लिए, यानी वो कागज प्रपत्र जिनके आधार पे कंपनी रन करती है, वर्क करती है। तो भैया ये हम आपको बताएं, ये चार हैं मुख्य रूप से, दिख जाएंगे आपके लिए। चलिए कौन कौन से हैं। सबसे पहले होता है पार्षद सीमा नियम, दूसरा पार्षद अंतर नियम, तीसरा होता है कंपनी का प्रविवरण, और चौथा होता है कंपनी का स्थानापन्न विवरण। ठीक, चार प्रलेखों पे कंपनी चलती है। पार्षद सीमा नियम यह बताता है कि कंपनी किस सीमा में तक व्यापार करेगी, यानी कहां कहां तक, यानी कंपनी के अधिकारों को जो बताता है उसे हम सीमा नियम कहते हैं। कंपनी की सीमाओं को बांधना कि भैया कंपनी यहां से इतने बीच में काम करेगी, ये पार्षद सीमा नियम बताता है। कंपनी के अंदर अंदर कौन कौन सी बातें होंगी, कौन कौन से कानूनों का पालन किया जाएगा, यानी कंपनी कैसे चलेगी, ये बातें जिसमें स्पष्ट होती हैं पार्षद अंतर नियम होता है। कंपनी की पूरी जानकारी, कितनी पूंजी है, कितने शेयर होल्डर हैं, कितने इसके डायरेक्टर्स हैं, कौन इसका प्रविवरण जारी करता है, कौन इसका पूरा सीईओ है, ये जिसके बारे में पूरी जानकारी होती है उसको हम कंपनी का प्रविवरण कहते हैं। जैसे प्रॉस्पेक्टस, कॉलेज में जाते हो, एडमिशन लेते हो, एक पत्रिका मिलती है, उसमें क्या कॉलेज का सुंदर सा फोटो होता है, वहां के प्रिंसिपल का भी नाम होता है, फैकल्टी का पूरा होता है, कौन कौन सी फैकल्टी है, कितनी सीट्स हैं, कौन कौन से सब्जेक्ट्स हैं और क्या उद्देश्य है, ये सारी चीजें होती हैं। बस वही चीज जो आपके कॉलेज का प्रॉस्पेक्टस है, सेम कंपनी का भी ऐसा ही प्रॉस्पेक्टस होता है। ओके, और जैसे आपके कॉलेज का प्रॉस्पेक्टस में एक एडमिशन फॉर्म लगा हुआ होता है, ठीक इसी प्रकार से कंपनी के प्रविवरण में भी अंशों को परचेज करने के लिए एक फॉर्म लगा हुआ होता है। कंपनी का स्थानापन्न विवरण क्या होता है, जो कंपनियां प्रॉस्पेक्टस इशू नहीं करती हैं तो वो क्या है, दो चार छह पन्ने का एक स्थानापन्न विवरण है, यानी उस पन्ने पे छाप करके एक आपने देखी होगी बुकलेट की तरह जो होता है, यानी दो चार छह पन्ने का ही, तो उसके लिए स्थानापन्न विवरण कहते हैं। तो ये चार प्रलेख हैं और बच्चे जब जब पूछता है कंपनी के प्रलेखों के बारे में तो दो ही लिख देते हैं, बोले पार्षद सीमा नियम और पार्षद अंतर नियम, बल्कि आप पूरा लिखिए। अब हम बात करते हैं अगला पॉइंट, कंपनी की पूंजी। भैया बहुत ज़्यादा गलत करते हैं बच्चे corporate accounting में कंपनी की पूंजी के लिए। बच्चे गलत क्या करते हैं, उनके लिए सही इंफॉर्मेशन नहीं होती। जब भी कंपनी की पूंजी की बात करें, ध्यान रखना दो चीज़ें यहां पर होती हैं, कंपनी की पूंजी और कंपनी की अंश पूंजी।
देखो पहले हम बात करते हैं कंपनी की पूंजी। पूंजी किसे कहते हैं? व्यापार में लगा हुआ धन क्या कहलाता है? पूंजी कहलाता है। ठीक उसी प्रकार से जब व्यापार में लगा हुआ धन पूंजी कहलाता है तो कंपनी जो व्यापार कर रही है उस कंपनी के व्यापार करने में जिन जिन लोगों का जितना भी रुपया पैसा लगा हुआ है उसी को हम कंपनी की क्या कहते हैं? पूंजी कहते हैं। अब कंपनी की पूंजी में क्या हो सकता है? भवन हो सकता है, फर्नीचर हो सकता है, बेटा यहाँ समझेंगे, रोकड़ हो सकती है, हैं, माल हो सकता है, हैं, और गुडविल हो सकती है, ख्याति जिसके लिए कहते हैं। ये सारी चीज़ें हमारी कंपनी की क्या है? एक प्रकार की पूंजी ही है। यानी गुडविल होती तो संपत्ति है, इसको इसलिए यहाँ पर शामिल नहीं करेंगे। माल संपत्ति होती है, रोकड़ संपत्ति होती है, फर्नीचर संपत्ति होती है, भवन संपत्ति होती है, लेकिन इन सब के बराबर में क्या होता है? पूंजी प्लस दायित्व। होते नहीं होते, चिट्ठा बनाया होगा। तो बेटा ये जो अभी हमने लिखे थे उनके स्थान पर ये ठीक उल्टा जो रूप होता है वो कंपनी का क्या कहलाता है? पूंजी कहलाता है। तो उलझोगे नहीं, सुलझो पहले कि कंपनी की पूंजी किसे कहते हैं। कंपनी अपने समस्त संसाधनों के द्वारा जो व्यापार कर रही होती है उन संसाधनों का योग ही कंपनी की पूंजी कहलाता है। तो कंपनी की पूंजी कुछ और नहीं है, बल्कि कंपनी जो व्यापार कर रही है उसमें समस्त लगा हुआ धन, इन्वेस्ट किया हुआ धन कंपनी की क्या कहलाता है? पूंजी कहलाता है। अब कंपनी की अंश पूंजी भाई क्या है? बहुत अच्छी बात आ गई, यहीं से हमारे न्यूमेरिकल स्टार्ट होते हैं। ओके, कंपनी की अंश पूंजी, देखो अंश पूंजी का मतलब क्या है कि किसी भी कंपनी में जितना भी धन लगा हुआ है इस धन को जब छोटे-छोटे टुकड़ों में बांट दिया जाए, हैं, छोटे-छोटे टुकड़ों में बांट दिया जाए, चलो ऐसा करके बांटो, ठीक, और ये छोटा सा जो टुकड़ा है इसको हम टुकड़ा कहेंगे या पार्ट कहेंगे या अंश कहेंगे या हिस्सा कहेंगे, हैं, यही कंपनी का क्या कहलाता है? अंग्रेजी में अगर हम बोलें तो शेयर कहलाता है। तो कंपनी अंश कहते हैं किसे और अंश पूंजी किसे कहते हैं भाई? अंश पूंजी का मतलब यहां पर सीधा-सीधा है कि कंपनी में लगी हुई समस्त पूंजी जो छोटे-छोटे टुकड़ों में बटी हुई है। ओके, तो प्रत्येक जो टुकड़ा है वो क्या कहलाता है? अंश कहलाता है, और समस्त पूरा भाग क्या कहलाता है? अंश पूंजी कहलाता है। ठीक, अब यहां से थोड़ा सा क्लियर जरूर होगा। ठीक, अंश किसे कहते हैं, अंश पूंजी किसे कहते हैं? अंश किसे कहते हैं? सबसे पहले अंश का मतलब समझो। अंश को अंग्रेजी में हिस्सा कहते हैं, और हिस्सा का मतलब यहां पर यह कहते हैं कि किसी कंपनी की पूंजी एक लाख रुपए है और उसमें दो हजार तुमने लगा दिए हैं, तो तुम्हारा कंपनी में कितना शेयर हो गया? दो हजार। वो जो तुम्हारा शेयर हो गया दो हजार, अब उस दो हजार को छोटे छोटे भागों में बांट दो, ठीक है। अब ये छोटे छोटे भागों में क्यों बांटते हैं? इसलिए बांटते हैं, तुम्हारे पास दो हज़ार है, पड़ोसी के पास में दो सौ ही रुपये हैं, और पड़ोसी के बराबर वाले पे सौ ही रुपए हैं। सौ रुपये वाला भी चाह रहा मैं अपना पैसा कंपनी में लगा देता, दो सौ वाला चाह रहा मैं भी कंपनी में लगा देता, तुमने तो दो हज़ार लगा रखे, किसी को बीस हज़ार लगाना है। तो कंपनी क्या करती है? कंपनी कहती है कि तुम्हारे पास जो थोड़ा थोड़ा पैसा है सब हमारे पास जमा कर दो, जितना हमारे पास जमा कर दोगे हम सब पैसा व्यापार में लगा देंगे। तो तुम्हारे छोटे छोटे पैसे को, किसको? छोटे छोटे पैसे को जमा करने के चक्कर में कंपनी क्या करती है कि अपनी समस्त पूंजी को बोल देती है कि अब इतने इतने रुपए के हम अंश जारी कर रहे हैं। अंश कुछ और नहीं होता है, एक कागज होता है, प्रमाण पत्र होता है कि भाई तुमने इतना पैसा हमें दिया, ओके। तो वही प्रमाण पत्र क्या कहलाता है आपके लिए? अंश पत्र कहलाता है। अंश अधिपत्र भी इसी को बोलते हैं, ओके, प्रमाण पत्र के लिए ही बोलते हैं। जैसे आपने देखा होगा सौ सौ के नोट होते हैं, दो दो सौ के नोट होते हैं, पाँच पाँच सौ के नोट होते हैं, दो दो हज़ार के नोट होते हैं। कंपनियां क्या करती हैं कि सौ रुपये वाले या दो सौ रुपये वाले या पाँच सौ रुपये वाले या एक हज़ार वाले या पचास वाले, ऐसे न्यूमेरिकल्स आएंगे, अंशों को जारी करती है, ओके। अंशों को जारी करने का मतलब कुछ और नहीं है, कुछ और नहीं, ट्रेन नहीं चलाती है, बल्कि आपको इनवाइट करती है कि आप पैसा लगाइए और जितने पैसा लगाओगे उतना प्रमाण पत्र आपको देती चली जाएगी। तो कंपनी में पूंजी में वह छोटे से छोटा हिस्सा जो जनता द्वारा लगाया गया है या किसी व्यक्ति के द्वारा लगाया गया, उसको हम क्या कहते हैं? अंश कहते हैं। और क्लियर हो जाएगा, किसी कंपनी में दस हजार रुपये लगे हुए हैं और वो दस हजार रुपये उसकी क्या बन गई जाकर के? अंश पूंजी बन गई जाकर के। अंश पूंजी का मतलब है बहुत सारे लोगों के हैं, मतलब यही सारा रुपया हमने गिना तो दस हजार हुआ। अब ये सब अगर हम कहें सौ सौ रुपए के सौ नोट लगे हुए हैं तब भी तो दस हजार हो रहा है। तो जब हमने दस हजार को क्या टुकड़ों टुकड़ों में बांट दिया तो ये जो सौ रुपये टुकड़ा एक निकल करके आया वही हमारा क्या कहलाएगा? अंश कहलाएगा। और सौ रुपये के अगर एक हजार टुकड़े हैं तो एक लाख रुपए हो गए जा करके, तो वही सब हमारी क्या हो जाएगी? अंश पूंजी हो जाएगी। खैर इसके बारे में हम आगे भी समझेंगे। इसके बाद में होता है अंशों के प्रकार। अरे मिटा दिया हमने, ऊपर का कुछ समझ में नहीं आया रिपीट करके देख लेना, वरना ये वीडियो भाई बहुत लंबी हो जाएगी। मैं समझाता हूं तो कोई चीज़ छोड़ता नहीं हूं अपनी तरफ से, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं, मूल प्रलेख को भी हटा दो, हम बात करते हैं कंपनी के अंशों को भी। तो अंश का अर्थ कैसे लिखोगे, ये तो खैर पीडीएफ नोट्स में भी बहुत अजीब होगा, लेकिन मैं आपको बताऊं किसी भी कंपनी में अंशों के द्वारा लगी हुई पूंजी का वह छोटे से छोटा हिस्सा जो किसी व्यक्ति विशेष के द्वारा लगाया गया है तो उसके लिए हम क्या कहते हैं? अंश कहते हैं। अब अंश के आते हैं प्रकार। जो अंश होते हैं अंश के प्रकार, तो अंश एक प्रकार का होता नहीं, इसलिए कहीं पर भी अंश के प्रकार नहीं होगा, अंशों के प्रकार आप लिखा करो। और जो अंशों के प्रकार होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन सा होता है? एक होता है समता अंश और दूसरा होता है पूर्वाधिकार अंश।
अब इन दोनों का मतलब समझेंगे। देखिए, कंपनियां बहुत जल्दी पैसा लेकर के भागती हैं, बहुत जल्दी डूब जाती हैं, बहुत जल्दी नुकसान में आ जाती हैं। तो इस डर के मारे बहुत से लोग कंपनी में पैसा अपना नहीं लगाना चाहते हैं। ओके, लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि हाँ भाई हम अपना पैसा कंपनी में लगाएंगे, नो रिस्क नो गेन, पैसा लगाएंगे। तो जो कंपनी के असली मालिक होते हैं उनके द्वारा जितना पैसा लगाया जाता है वो सब बनता है जाकर के समता अंश। और वे लोग जो डरते हैं, जो कहते हैं नहीं हम सिर्फ फायदे के मालिक हैं, नुकसान होगा तो भैया सबसे पहले हमारा पैसा वापस करोगे, कंपनी डूबेगी हमारा पैसा वापस करोगे, कंपनी को मुनाफा होगा सबसे पहले पैसा हमें बांटोगे। यानी हर चीज में जो पहले ही अधिकार ले लें उनको हम कहते हैं पूर्वाधिकार, और हर चीज में जिसका बाद में अधिकार हो उसको कहते हैं समता अंश। अब कौन से अंश अच्छे हैं? आपको लगेगा पूर्वाधिकार अच्छे हैं, जी नहीं, समता अंश अच्छे होते हैं, क्योंकि समता अंश का मतलब ही सम माने बराबर और ता माने अधिकार। एक अंश लिया है तब भी वोट देने का अधिकार होगा, अगर हजार अंश लिए तब भी वोट देने का अधिकार होगा। कंपनी के संचालन व्यवस्था में जो समता अंश होते हैं वही होल्डर, वो लोग जिन्होंने समता अंश खरीदे होते हैं वही कंपनी को चलाते हैं। तो इस तरह से ये जो समता अंश हैं वो, वो अंश हैं जो कंपनी के वास्तविक मालिकों के अंश हैं। पूर्वाधिकार अंश कौन से में हैं? जो मालिक जैसे तो होते हैं लेकिन ये सिर्फ फायदे के मालिक होते हैं, इसलिए इनको पूर्वाधिकार अंश दे दिया जाता है। अब तुम सोचोगे कि हम ये क्यों लें, इनमें ही सब कुछ ज़्यादा फायदा है। आपको लग रहा है यहाँ पर क्या होता है, एक निश्चित ही फायदा हो सकता है, यानी इन पे जो लाभांश मिलता है वो एक निश्चित दर से मिलता है, फायदा मिलेगा एक निश्चित मिलेगा। लेकिन यहाँ पर जो होते हैं इनका जीवन काल में कभी पैसा वापस नहीं होता है, और जितना कंपनी मुनाफा कमाएगी वो सब यही लोग आपस में बांटते रहेंगे इनको देने के बाद। इनको तो सीधे तय होता है पहले से ही दस परसेंट मिलेगा, ग्यारह परसेंट मिलेगा, बारह परसेंट मिलेगा। इन पे कोई पता नहीं है कि पचास परसेंट मिलेगा, साठ परसेंट मिलेगा, अस्सी परसेंट मिलेगा। नुकसान होगा तब भी कोई पता नहीं है कितना नुकसान होगा, सब ये झेलेंगे। क्यों? घाटे के मालिक ये हैं तो फायदे के भी मालिक यही हैं। अब पूर्वाधिकार अंश जो होते हैं ये समता अंश किसी भी प्रकार के नहीं होते हैं, सिर्फ सिंगल ही प्रकार के होते हैं। हालांकि एक आध बुक में दे दिया है, है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। समता अंश का मतलब असलियत में वही मालिक वाले अंश। पूर्वाधिकार जो अंश होते हैं इनके क्या होते हैं प्रकार, और कितने प्रकार होते हैं इनके सच में अगर मैं बताऊं तो नौ प्रकार होते हैं, लेकिन किताबों में आपके आठ प्रकार, सात प्रकार ऐसे दिए हुए होते हैं। वो नौ प्रकार कौन कौन से हैं आइए हम समझते हैं। पहले नंबर पे, दूसरे, तीसरे, चौथे, पांचवें, छठे, सातवें, आठवें, नवें। नमा ना दिखेगा, चलिए कोशिश करते हैं। सबसे पहला होता है संचयी पूर्वाधिकार अंश, दूसरा होता है असंचयी पूर्वाधिकार अंश, भागयुक्त, सब समझाऊंगा इनके बारे में। पूर्वाधिकार अंश, अभागयुक्त पूर्वाधिकार अंश, परिवर्तनशील पूर्वाधिकार अंश, अपरिवर्तनशील पूर्वाधिकार अंश, शोधनीय पूर्वाधिकार अंश, अशोधनीय पूर्वाधिकार अंश, और नमा होता है प्रत्याभूतित अंश, प्रत्याभूतित पूर्वाधिकार अंश। नीचे ना दिख रहा हो तो सुन लीजिएगा सिर्फ। संचयी कौन से होते हैं? संचयी का मतलब है कि किसी भी वर्ष में, मान लीजिएगा कंपनी दो हज़ार ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, इस तरह से व्यापार करती हुई चली आ रही थी, ठीक है। पता चला बारह में और तेरह में नुकसान हो गया, ठीक, घाटा पड़ गया। अब इस वर्ष के जो लाभ है वो चौदह में फायदा हुआ, पंद्रह में हुआ, सोलह में हुआ, इस वर्ष का हिस्से का मुनाफा जहां फायदा हो रहा वहां पर इकट्ठा होकर के ये ले लें, यानी हानि वाले वर्ष का भी ले लें, तो इसको हम कहते हैं संचयी। असंचयी का मतलब होता है जहां फायदा हो रहा है वहां तो इन्हें फायदा मिलेगा, जहां फायदा नहीं हो रहा है वहां पर इनको फायदा नहीं दिया जाएगा। तो संचयी और असंचयी में बेटा यही अंतर है। संचयी में कंपनी नुकसान में जाए, घाटे में जाए, किसी में जाए, लेकिन उनको अगर दस परसेंट तय है तो जब फायदा होगा सबसे पहले वही दस परसेंट अपना ले लेंगे, फिर जो बचेगा उसमें ये समतांश लेंगे। समझ रहे हो ना क्या कि सिर्फ और सिर्फ फायदा देखते हैं। असंचयी का मतलब क्या होता है? असंचयी का मतलब कंपनी को अगर फायदा होगा तो मिलेगा, नहीं होगा तो नहीं मिलेगा। भागयुक्त, भागयुक्त का मतलब क्या होता है? इनको दस परसेंट दे दिया, इनको भी दस परसेंट दे दिया, फिर जो प्रॉफिट बचा उसमें भी ये थोड़ा सा प्रॉफिट जिनको मिलता है वो भागयुक्त होते हैं, और जिनको अतिरिक्त कोई प्रॉफिट नहीं मिलता है वो अभागयुक्त होते हैं। परिवर्तनशील, जिनको समतांशों में बदला जा सकता है उनको हम परिवर्तनशील कहते हैं, और जिनको किसी में भी नहीं बदला जाता है उसको हम अपरिवर्तनशील कहते हैं। शोधनीय, शोधनीय का मतलब होता है भुगतान करना। जिन अंशों को एक पाँच साल बाद, दस साल बाद, पंद्रह साल बाद, बीस साल बाद पेमेंट वापस कर दिया जाए उसको हम कहते हैं शोधनीय, और जिनका कभी जीवन काल में पैसा वापस ना हो उन्हें हम कहते हैं अशोधनीय। प्रत्याभूतित किसे कहते हैं? बेअंश, जिनका पैसा जमा हो गया है, लंबा समय हो गया है, ओके, उनको लगातार लाभांश दे दिया जा रहा है और उनके बदले एक प्रतिभूति जारी कर दी गई है। प्रतिभूति का मतलब है, प्रति का मतलब है कागज, यानी एक प्रमाण पत्र दे दिया गया है कि भाई तुम्हारा पैसा हमारे यहाँ पर जमा है, ठीक है, तो इन्हें प्रत्याभूतित कहते हैं। तो इस प्रकार से ये दो प्रकार के अंश, समतांश और पूर्वाधिकार अंश। पूर्वाधिकार अंशों से आशय उन अंशों से है जिनको पूंजी वापसी की और लाभांश प्राप्त करने की प्राथमिकता होती है, उन अंशों को हम पूर्वाधिकार अंश कहते हैं। समतांश वे अंश होते हैं जो कंपनी के वास्तविक मालिकों के होते हैं और इन पर जब कंपनी का समापन होता है तो सबसे अंत में इनका पैसा वापस किया जाता है और कंपनी के जो लाभ और हानि होते हैं वो भी समस्त इन्हीं के लिए वहन करने होते हैं। ऐसे अंशों को हम समतांश कहते हैं। अब बात करते हैं आगे की कि भाई अंशों का निर्गमन क्या होता है, ठीक है। यहां से अब न्यूमेरिकल स्टार्ट हो जाते हैं बेटा। देखो अंशों का निर्गमन, बहुत मज़ा आ रहा होगा, समझ में आ रहा होगा, ज़रूर आ रहा होगा, क्योंकि हम पढ़ाने में पूरा दिल से पढ़ाते हैं और कोई कमी नहीं छोड़ते हैं। अब बात करते हैं जो यहाँ से आया, ठीक न्यूमेरिकल का पार्ट, अंशों का निर्गमन। क्या होता है अंशों का निर्गमन? देखो, जो कंपनियां होती हैं, मान लीजिएगा कि ए व्यक्ति किसी कंपनी का मालिक है, ठीक, वह अपना सारा का सारा पैसा कंपनी में लगा रहा है, वो तमाम लोगों से मिला, संचालकों से मिलेगा, उनका भी पैसा कंपनी में लगा लिया। इसके बाद में रिश्तेदारों को उसने जोड़ा, उनसे भी पैसा कंपनी में लगा लिया। लेकिन जब कंपनी चल पड़ती है तो कंपनी को होती है बहुत ज़्यादा पैसे की ज़रूरत। तो कंपनी क्या करती है, अब जनता से कहती है, ठीक है, तमाम जो जनता है उनसे कहती है कि भाई ऐसा करो, हमारा व्यापार चल रहा है और आप ऐसा करो कि अपना अपना पैसा हमारी कंपनी में लगाओ। आप जितना भी पैसा लगाओगे उतने पैसे के बदले का क्या लाभ हम किसे देंगे, आपके द्वारा लगाए हुए धन पर देंगे जो अंश के रूप में लगा हुआ है। यानी लाभ जो अंश के आधार पर मिलता है इसी को हम कहते हैं लाभांश, डिविडेंड अंग्रेजी में कहते हैं। ओके, तो जब जनता का पैसा कंपनी जब इस तरह से फैलती है और वो जनता से कहती है भाई आप भी अपना पैसा हमारे यहाँ पर लगाइए, तो जो पैसा कम लगाएंगे ये जनता लगाएगी, उसका प्रमाण पत्र तो देना होगा। उस प्रमाण पत्र को ही हम क्या कहते हैं, अंश कहते हैं। ओके, और अंश प्रमाण पत्र किसे, जनता को देना, जनता को देना, यही अंशों का क्या कहलाता है, निर्गमन कहलाता है। अब ऐसे समझ में नहीं आया तो ऐसे समझ लो, हमने एक कंपनी खोली और आप हम पर विश्वास करते हो, हमारी संस्था में विश्वास करते हो, आपको लगता है ये संस्था अब चलेगी या कंपनी चलेगी, तो आप जितना पैसा हमारे पास में जमा करोगे वो पैसा हम क्या करेंगे, कंपनी में लगा देंगे। और कंपनी की मोहर लगे हुए जितने पैसे जमा कर रहे हो उतने सर्टिफिकेट हम आपके लिए देंगे। बस सर्टिफिकेट आपके लिए देना और आपसे पैसा लेना, यही अंशों का क्या कहलाता है, निर्गमन कहलाता है। तो अंशों का निर्गमन कुछ और नहीं है बल्कि जनता से पैसा इकट्ठा करना, उसको कंपनी में लगाना और लगे हुए धन के बदले, यानी तुमने जितना भी पैसा जमा किया है उसका प्रमाण पत्र आपको देना, यही अंशों का क्या कहलाता है, निर्गमन कहलाता है। ओके, अब ये तो समझ में आ गया कि भाई चलो अंशों का निर्गमन, आ, ये चीज़ हो गई कि जनता अपना पैसा लगा रही है, भाई चलो निर्गमन हो गया। और ऐसा डायग्राम भी बना के आना है आप लोगों को जिससे मार्किंग बहुत अच्छी आए। हम ये भी बताते हैं कि नंबर कैसे अच्छे आएंगे, ठीक है। अब भाई अंश निर्गमन के प्रकार, अंशों का जो निर्गमन होता है वो होते कितने प्रकार के हैं भाई, तीन प्रकार का होता है। कौन कौन सा होता है? नंबर एक होता है सममूल्य, दूसरा होता है कटौती मूल्य, तीसरा होता है प्रीमियम मूल्य। ये तीन मूल्य होते हैं, कौन-कौन से? सममूल्य, कटौती मूल्य, प्रीमियम मूल्य। सममूल्य का मतलब होता है बराबर का मूल्य, ठीक, यानी सौ रुपए का अंश जनता को सौ रुपए में ही दे दिया जाए, ठीक, यानी सौ रुपए का अंश है जिसकी कीमत सौ रुपए है, जनता से कहा तुम्हें सौ रुपए ही देने हैं, ठीक है, तो ये कहलाता है कौन सा मूल्य? सममूल्य। कटौती मूल्य, जब कंपनी को पैसे की बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है, वो कहती भैया सौ रुपए का अंश है, हम आपको नब्बे में दे रहे हैं या पंचानवे में दे रहे हैं, यानी कम में दे रहे हैं, तुरंत ले लो जनता। तो यहाँ पर जनता को पाँच रुपए का तो तुरंत ही पर शेयर फायदा होता रहा है, दिया दस रुपए शायद फायदा हो रहा है, तो ऐसे मूल्य को कंपनी का कटौती मूल्य कहते हैं। इसमें कंपनी के लिए नुकसान होता है। अब किसी कंपनी की गुडविल बहुत अच्छी है, वो कहता है सौ वाला अंश हम एक सौ पाँच में देंगे, एक सौ दस में देंगे, यानी तुम कंपनी में एक सौ पाँच जमा करोगे या एक सौ दस जमा करोगे और कंपनी में लिखे सौ ही जाएंगे, तो ऐसे को हम कहते हैं प्रीमियम मूल्य पर। ऐसा क्यों होता है? जनता मूर्ख है क्या जो ज़्यादा देगी? मूर्ख वाली बात नहीं होती। यहाँ पर जिन कंपनियों की गुडविल ज़्यादा होती है, जिन कंपनियों का नाम होता है, जिन कंपनियों में पैसा लगा दोगे तो ज़्यादा दिन तक सुरक्षित रहता है, और जिन कंपनियों पर मुनाफा ज़्यादा होने की संभावना होती है, उसमें हम सौ रुपये की जगह पे एक सौ पाँच रुपये, एक सौ दस रुपये के द्वारा भी इन अंशों को खरीद लेते हैं। जैसे ये पेन मार्केट में अगर इसी की दूसरी कंपनी का पेन बीस रुपये का मिल रहा है, लेकिन वो कम अच्छा चलता है, उस पर भरोसा कम है, लेकिन ये पेन इस पर हमें भरोसा ज़्यादा है, तो हम इसे बीस रुपये की जगह पच्चीस में खरीद लेंगे, लेकिन हम बीस वाला नहीं खरीदेंगे। तो यही चीज़ होती है। तीन मूल्य होते हैं बेटा, आ, किसका? सममूल्य, कटौती मूल्य और प्रीमियम मूल्य। अब बात आती है और आगे की, आगे की बात ये आती है कि आ, इन अंशों पर पैसा लिया कैसे जाता है। जैसे मैं सौ वाला बात कर रहा हूँ, ठीक, तो सौ रुपये एक साथ नहीं लेती कंपनी, कंपनी लेती है बीस रुपये, तीस रुपये, तीस रुपये और बीस रुपये, जिसलिए जनता आराम से पैसा जमा कर दे। ओके, अब बीस रुपये, तीस रुपये, तीस रुपये, बीस रुपये, ये क्या होते हैं? पहले वाला आवेदन कहलाता है, ये न्यूमेरिकल जब हम सिखाएंगे तब होगा। दूसरा वाला हमारा अलॉटमेंट कहलाता है, जिसको हम आवंटन कहते हैं। तीसरा वाला हमारा फर्स्ट कॉल, ये वाली हमारी सेकंड कॉल, इस तरह से होता है। अब हरण क्या होता है, ये जो शब्द लिखा हुआ है, हरण का मतलब है जिसने ये पैसा दे दिया, ये दे दिया, ना ये दिया, ना ये दिया, कंपनी क्या करेगी, इसका अधिकार अपने रजिस्टर में से खत्म कर देगी। इसी को हम कहते हैं अंशों का हरण। अंशों का हरण का मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि किसी से आ, कोई चीज़ चोरी करना है, बल्कि सीधा सा मतलब ये है कि जितना इन लोगों ने पैसा जमा किया है उनका अधिकार हम कंपनी से ख़त्म कर देंगे। ठीक है, जैसे एग्जाम्पल के रूप में मैं आपको समझाऊं, एल आई सी में बीमा कराते हो, एल आई सी में जब बीमा कराते हो तो पहली किस्त दे देना, दूसरी किस्त दे देना, ठीक है, और तीसरी किस्त का नंबर आए तो तुम ये देना मत, अब जो दो किस्तें दे दी हैं, दो साल बाद तुम इन पर क्लेम करना कि हमने तुम्हारे पास पैसा जमा किए थे, हमारा पैसा दो। पाँच पाँच हज़ार की दस हज़ार जमा कर दिया और तुम कंपनी से कहना दस हज़ार हमारे दो, कंपनी नहीं देगी। क्यों नहीं देगी? वो पैसा जब्त हो जाता है। ओके, और एल I C के पास में बहुत सारा ऐसा पैसा है जो जनता का पैसा है और जब्त किया हुआ है, लेकिन नियम किसने तोड़ा है? जनता ने तोड़ा है। ओके, तो यहाँ पर जो एल I C की जो बीमा पॉलिसी कराते हैं वो भी एक शेयर का ही रूप है एल I C के, ठीक है। अब यहाँ पर जो भी पैसा है तुमने दे दिया और कंपनी एक नो-, नोटिस देगी, एक देगी, दो देगी, तीन देगी, इसके बाद में तुम्हारा अधिकार ही खत्म कर देगी अपने रजिस्टर में से। तो इसी को कहते हैं अंशों का हरण। अब अंशों का पुनर्निर्गमन क्या होता है? पुनर्निर्गमन का मतलब होता है कि तुमने जो पैसा नहीं चुकाया, अब कंपनी ये सौ वाला उसकी मर्जी के अनुसार किसी अन्य व्यक्ति को सौ रुपये में दे सकती है, नब्बे रुपये में दे सकती है, एक सौ पाँच रुपये में भी दे सकती है। उसके जैसे बिकेंगे, यानी यही वाले तीन मूल्य फिर से होंगे। ओके, तो ये कहलाता है पुनर्निर्गमन। तो, अ, यहाँ पर यह पहला चैप्टर था, कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, और अगर अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।